Hello everyone, welcome to school Raj theory. तो आज हम देखेंगे Class 8 के सब्जेक्ट Hindi का चैप्टर 12 सुदामा चरित का Grahkarya, जो कि स्माइल ऑनलाइन क्लासेस के द्वारा अध्ययनरत सभी विद्यार्थियों को उनकी कक्षा के अनुसार दिया जा रहा है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। यह Grahkarya दिनांक 17 दिसंबर 2020 को दिया गया है। इन प्रश्नों के उत्तर अपनी किताब में लिखें एवं अपने शिक्षक के साथ इन्हें साझा करें। क्वेश्चन फर्स्ट है, सुदामा चरित पाठ के कवि का नाम बताइए। आंसर देखते हैं। तो आंसर है, सुदामा चरित पाठ के कवि का नाम नरोत्तम दास जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड है, सीस पगाना झगा तन में डैश डैश इस पद में किसकी दशा का वर्णन किया गया है? आंसर है, सुदामा अपनी पत्नी के आग्रह पर श्री कृष्ण से मिलने द्वारिका पहुंच जाते हैं। द्वारपाल ने उन्हें रोककर श्री कृष्ण के पास जाकर निवेदन किया कि हे प्रभु, दरवाजे पर एक ब्राह्मण खड़ा है जिसके सिर न पगड़ी है और न शरीर पर झगा यानी कि कुर्ता है। वह न जाने कहाँ से आया है तथा किस गांव का रहने वाला है। इन शब्दों में द्वारपाल ने श्री कृष्ण से सुदामा की गरीब स्थिति का वर्णन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड है, श्री कृष्ण की नगरी का नाम बताइए। आंसर देखते हैं, श्री कृष्ण की नगरी का नाम द्वारिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ है, निम्न शब्दों के Hindi अर्थ लिखिए। शब्द है, फर्स्ट है गजबाजी, सेकंड है लोचक, थर्ड है पुलकनी, फोर्थ है पठवनी। तो चलिए इन शब्दों के अर्थ देखते हैं। फर्स्ट है गजबाजी, जिसका अर्थ होता है हाथी घोड़ा। सेकंड है लोचक, जिसका अर्थ होता है लालच। थर्ड है पुलकनी, जिसका अर्थ होता है खुश होकर। फोर्थ है पठवनी, अर्थात भेजना। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ है, सुदामा चरित पाठ में किनकी मित्रता के बारे में बतलाया गया है? आंसर है, सुदामा चरित पाठ में श्री कृष्ण और सुदामा की मित्रता के बारे में बतलाया गया है। तो ये था सुदामा चरित पाठ का Grahkarya। हम आगे भी अन्य पाठ के Grahkarya देखेंगे, तो जुड़े रहिए School Raj Theory चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।